नमस्ते दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं राजा और चाबी की एक अनोखी कहानी। कहानी में राजा की तिजोरी की चाबी गुम हो जाती है और राजा पता लगाना चाहते थे कि चाबी आखिर चुराई तो चुराई किसने। जबकि राजा को इस बात का पूरा पता लग गया था कि चाबी इसी दरबार के किसी एक आदमी ने चुराई है। दोस्तों, कहानी के अंत तक बने रहिए ताकि इस कहानी के अंत में जो सवाल पूछा जाएगा उसका जवाब आप आसानी से दे पाए। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। एक बार की बात है, एक राज्य था जिसमें एक राजा राज्य करता था। राजा बहुत ही ईमानदार और होशियार था। अपनी प्रजा से बहुत स्नेह करते थे। उनके राजा होने की खुशी सभी प्रजा के मुंह पर झलक रही थी। प्रजा अपने आप को भाग्यशाली मान रही थी कि हमें ईश्वर जैसे राजा मिले। उनके राजा होने से प्रजा को किसी प्रकार का कोई दुख नहीं था। प्रजा के दिन बड़े खुशी से गुजर रहे थे। राजा के राज दरबार में कई सारे मंत्री रहते थे, जिनमें से एक मंत्री लोभी और घमंडी था। वह राज दरबार से चोरी छुपके कुछ न कुछ चुरा ही लेता था, लेकिन किसी को भी इस बात का पता नहीं चलता था। कभी सिक्के चुरा लेता तो कभी आभूषण चुरा लेता तो कभी-कभी ऐसी वस्तुएं भी चुरा लेता था। जब राजा को इस बात का पता चलने लगा कि राज दरबार से रोजाना कुछ न कुछ चोरी हो रहा है, तो उसे इस बात का बहुत दुख होता था कि हमारे राज्य में ऐसा काम करने वाला कौन होगा। उसे अपने मंत्रियों में से एक मंत्री पर संदेह होने लगा। तो राजा ने सच सामने लाने के लिए एक दिन अपने शयन कक्ष की चाबी वहीं पर एक जगह गिरा दी और अपने मंत्रियों को इस बात की खबर दी और चाबी ढूंढने को कहा।
सभी मंत्री चाबी ढूँढने लगे और राजा उन पर नज़र रखने लगा। रात होने पर चाबी न मिलती तो सभी मंत्री भी जाकर सो जाते हैं और राजा चाबी लेकर अपने कक्ष में से सो जाते थे। कई दिनों तक ऐसा ही चलता रहा और एक दिन राजा का संदेह सत्य निकला। उस मंत्री को वह चाबी मिल गई थी, लेकिन उसने वह चाबी अपनी जगह छिपा दी ताकि राजा के कक्ष में भी चोरी की जाए। तभी दूसरे दिन राजा ने कहा, मेरे कक्ष में 400 सोने की मोहरें हैं, अगर चाबी न मिली तो वह कुछ काम की नहीं है, और अगर जिस मंत्री को मिलती है उस एक हजार सोने की मोहरें दूँगा। घमंडी मंत्री ने सोचा, अगर चोरी करूँगा तो 400 मोहरें ही मिलेंगी, लेकिन जब चाबी राजा को दे दूँगा तो एक हजार मोहरें मिलेंगी। सभी चाबी ढूँढने चले गए और राजा भी उन पर नजर रखने रहे लगे। तभी उस मंत्री ने इधर उधर देखा और चाबी उठाकर राजा के पास आ गया और राजा को चाबी देते हुए उन्होंने इनाम मांगा। तो राजा ने कहा, ये चाबी मैंने ही गिराई थी ताकि सच का पता चल जाए। तुम चोर हो, तुमने लालच करके चाबी मिलने के बाद भी उसे छुपा दी और फिर इधर उधर देखकर चाबी उठाकर मुझे दे दी। तुम्हें लगा कि किसी ने तुमको देखा नहीं होगा और एक हजार मोहरें मुझे मिल जाएँगी। मैंने सब कुछ देख लिया था, तुम लालची और घमंडी मंत्री हो। इसका पता लगाने के लिए ही मैंने ऐसे किया था। राजा ने उस मंत्री को अपने राज दरबार से ही बाहर कर दिया। राजा ने उस मंत्री को बंदी बना लिया और कारागृह में डाल दिया और उस पर कड़ी निगरानी रखने का आदेश दिया। दूसरे दिन राजा सभा में राजा के मंत्री को बुलवाया और राज सभा में सबके बीच में खड़ा कर दिया और फिर सबको उसकी पूरी करतूत के बारे में बताया गया। राजा ने उस मंत्री को पूरी प्रजा के सामने ले जाने का विचार किया ताकि मंत्री को पूरी प्रजा के सामने दंडित किया जाए, ताकि पूरी प्रजा में और उसके पूरे मंत्रियों में सभी को पता चले कि राजा के राज दरबार में चोरी करने का क्या अंजाम होता है।
राजा ने मंत्री को सबके सामने कड़ी सजा दी ताकि राज्य का कोई दूसरा सदस्य या मंत्री कोई भी अगली बार चोरी करने से पहले हजार बार सोचे कि राजा के दरबार में चोरी करने का क्या अंजाम होगा। तो दोस्तों, कहानी के अंत में आज का हमारा सवाल यह है कि कहानी में जो राजा की चाबी गुम हुई थी, वह चाबी किसने चुराई थी और क्या इस बात का राजा को पहले से पता था कि चाबी किसने चुराई है? धन्यवाद।